उत्तर प्रदेश में नगरीय निकाय चुनाव के लिए राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव के निर्देशों पर समाजवादी पार्टी ने प्रत्याशियों के मैदान में उतारने की तैयारियां शुरू कर दी हैं। वहीं इस बार चुनाव में पार्टी के क्या मुद्दे रहेंगे, साथ ही बीजेपी को टक्कर देने के लिए मैदान में कौन होगा, इस संबंध में हमारे संवाददाता अली ने विधायक रविदास मल्होत्रा से बातचीत की है।
लेकर लगातार मंथन जारी हो गया है। समाजवादी पार्टी लगातार पार्षद और मेयर के नामों का मंथन कर रही है। हालांकि इसमें तीन सूत्रीय टीम को भी गठित कर दिया गया है, जो उन नामों को फेस करेगी जो फील्ड पर रहकर समाजवादी पार्टी के लिए बेहतर साबित होंगे। लगातार ये कहा जा रहा है कि कई ऐसे बड़े चेहरे हैं जो इस बार मैदान में होंगे और सीधे भारतीय जनता पार्टी को टक्कर दे पाएंगे। 2017 की अगर बात की जाए तो 2017 में जिस तरीके से मेयर का चुनाव हुआ था, उसमें समाजवादी पार्टी के साथ बीजेपी की भी पार्टी चुनाव लड़ रही थी, जिसमें समाजवादी पार्टी ने लगभग एक लाख के आसपास वोटों से हार हार गई थी, लेकिन बीजेपी की सरकार ने एक लाख वोटों से मेयर को चुना था। अब देखना यह होगा कि जिस तरीके से लगातार चुनाव की नज़दीकों का अड़कन चल रही है, अंजमस में चल रहा है कि कब तारीखों का ऐलान होगा और कब समाजवादी पार्टी टिकट देगी। तो तमाम ऐसे प्रत्याशी हैं इस बार जो लगातार मैदान में हैं और उनका साफ तौर पे कहना है कि तमाम ऐसे वो मुद्दे हैं जिसको लेकर मैदान में उतरेंगे, चाहे वो साफ सफाई को लेकर हो या फिर तमाम तरीके की छोटी-छोटी समस्याओं को लेकर हो जो आम जनता से सीधी जुड़ी होती हैं। आज सपा के कई ऐसे उम्मीदवार थे जिनसे Sadhna News ने बात की, उनका साफ तौर पे कहना था कि भारतीय जनता पार्टी के जो पार्षद हैं वो लगातार ये दावे कर रहे थे कि पाँच साल में उन्होंने बेहतर काम किया है, लेकिन अगर ज़मीनी हकीकत पर देखा जाए तो तमाम ऐसे मुद्दे हैं जो आज भी जनता के लिए पूरे नहीं हो सके हैं। तो वहीं दूसरी तरफ अगर मैनपुरी की बात की जाए तो जिस तरीके से मैनपुरी में चुनाव की घोषणा हुई थी और उसके बाद चुनाव हुआ तो कहीं ना कहीं जो एक बड़ी जीत हासिल हुई थी समाजवादी पार्टी को, वो अब नगर चुनाव की तरफ इशारा कर रही है। वहीं दूसरी तरफ इस पूरे मामले पे जब आज बात की रविदास मल्होत्रा से, तो उन्होंने साफ तौर पे कहा कि हमें उस चेहरे की तलाश है जो इस बार भारतीय जनता पार्टी को सीधी टक्कर दे सके। हालांकि उन्होंने अभी तक नाम नहीं घोषित किए हैं, ना ही नामों का जिक्र किया गया, लेकिन ये कहना जरूर है कि वो बड़े ही चेहरे होंगे जो इस बार भारतीय जनता पार्टी को सीधी टक्कर देंगे। लेकिन अब देखना ये होगा कि जिस तरीके से नगर निकाय चुनाव के नज़दीक है, हालांकि ये चुनाव सबसे छोटा होता है, लेकिन वार्डों के लिए ये बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। अब ऐसे में देखना ये होगा कि समाज पार्टी मेयर के साथ साथ जो पार्षद होंगे उसमें किन लोगों को टिकट देती है और समाजवादी पार्टी को कितना फायदा होने वाला है।
देखिए, अलीगंज वार्ड की जो समस्याएं हैं वो भली भांति जनता भी जानती है और यहाँ के जितने भी प्रतिनिधि हैं वो भी जानते हैं।
क्योंकि वहाँ की समस्याएं मेन समस्याएं हैं सफाई की, मार्ग प्रकाश की, और जो नाली बजबजा रही हैं, और भी छोटी छोटी समस्याएं हैं जिनको भारतीय जनता पार्टी द्वारा सिर्फ कहा कहा गया अपने घोषणा पत्र में, चाहे अपने मौखिक अपने जनता के बीच में, पर उस समस्या का आज तक समाधान नहीं हुआ। तो इस वजह से मुझे ये विश्वास है कि इस बार अलीगंज वार्ड की जनता मूर्ख बनने वाली नहीं है। भारत देखिए, जन वादे ये तो भारतीय जनता पार्टी का जो कहा वो नहीं किया। कहते हैं कि सबका साथ सबका विश्वास, मुझे तो ये लगता है कि सबका साथ तो लिया मगर सबके साथ विश्वासघात किया। कोई भी अलीगंज वार्ड में आप निकल कर देखिए, हमारे साथ क्षेत्र में चलिएगा, कोई भी समस्या का समाधान नहीं हुआ और नालियां टूटी पड़ी हैं। और हमने जो वादे किए, मैं जब उत्तर उत्तर प्रदेश में हमारी सरकार थी तो मैंने अलीगंज वार्ड के लिए ढाई करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट लाया था, जो कि उससे अपने जनता को समर्पित किया।
देखिए, वार्ड में सबसे पहले तो पार्षद युवा होना चाहिए, पार्षद एक्टिव होना चाहिए, पार्षद ट्वेंटी फोर इंटू सेवन उपलब्ध होना चाहिए जनता के लिए। जनता का कोई भी व्यक्ति अगर परेशान होता है, रात में दो बजे भी वो फ़ोन करे तो पार्षद मौके पे पहुंच जाए। और जनता को चाहिए क्या? जनता को नाली साफ सफाई, पार्षद का एक काम होता है, जैसे घर के बाहर किसी की स्ट्रीट लाइट लगी है, लाइट नहीं जल रही है, लाइट सही करा देना, साफ सफाई करा देना, जनता के लिए उपलब्ध रहना चौबीस घंटा। और वो मैं काम करता हूँ। जैसे कि रोड पे जो ढक्कन है सीवर के, ये टूट जाते हैं, मैं अपने पास से भी लगवा देता हूँ। मैं पार्षद ना होते हुए भी मैं पार्षद का काम करता हूँ। कोरोना काल में मैंने कई काम किए, घर घर जाके डोर टू डोर सैनिटाइज किया, हर घर पहुँचे हम लोग।
मैनपुरी उपचुनाव में बड़ी जीत के बाद अब समाजवादी पार्टी लखनऊ में मेयर का चेहरा तलाश कर रही है। लगातार मंथन किया जा रहा है कि कौन वो चेहरा होगा जो भारतीय जनता पार्टी को सीधी टक्कर देगा। हालांकि अगर 2017 की बात करें तो 2017 में बहुत ज़्यादा वोटों का फर्क नहीं था, जब बीजेपी के मेयर को टक्कर देने के लिए समाजवादी पार्टी मैदान में उतरी थी। लेकिन इस बार लगातार मंथन चल रहा है और हमारे साथ ज़्यादा बात करने के लिए रविदास मल्होत्रा जी हैं। हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि समाजवादी पार्टी इस बार कौन सा वो चेहरा है जिसको मैदान में उतारेगी जो सीधा बीजेपी को टक्कर देगी। सर, लगातार मंथन किया जा रहा है, उस चेहरे की तलाश की जा रही है, किस तरीके से देखते हैं?
लखनऊ नगर निगम में समाजवादी पार्टी जिसको चुनाव लड़ाएगी वो इस बार लखनऊ का मेयर होगा। लखनऊ नगर निगम में 88 गांव जुड़ गए हैं। इन 88 गांवों के अंदर लखनऊ नगर निगम ने कहीं कोई विकास का काम नहीं किया है, लेकिन नगर निगम टैक्स वसूल करने का काम कर रही है, जिससे सभी 88 गांवों के लोगों में बहुत आक्रोश व्याप्त है और वो सब लोग समाजवादी पार्टी को बड़ी संख्या में वोट देने का काम करेंगे।
लखनऊ नगर निगम में पिछले डेढ़ सालों से कहीं कोई एक ईंट भी रखने का काम नहीं किया है। नगर निगम घाटे में चल रहा है और लखनऊ नगर निगम को 200 करोड़ रुपए के इसके बॉन्ड बेच दिए गए चोरी से, और 15 करोड़ से अधिक रुपया उनको लाभांश में हर वर्ष देने का काम कर रहे हैं। और ये तीनों गुजराती कंपनियां हैं। जो जनता के विकास का पैसा है वो गुजराती कंपनियों को लाभांश के रूप में देने का काम हो रहा है। लखनऊ नगर निगम ने जो 200 करोड़ रुपए इकट्ठा किए, उससे गांव के अंदर अपार्टमेंट बनाने का काम हो रहा है और उस अपार्टमेंट का कोई फ्लैट बिक नहीं रहा है। इस तरीके से जनता के विकास के पैसे में लूट होने का काम हुआ है। एक तरफ लखनऊ नगर निगम ने टैक्स बढ़ा दिए हैं, इनकम बढ़ गई है, लेकिन कहीं कोई विकास का काम नहीं हुआ है। सारी सड़कें टूटी हुई हैं। मुख्यमंत्री की घोषणा के बाद भी सब दावे फर्जी हैं, कोई सड़क गड्ढा मुक्त नहीं हुई है, जल निकासी की कोई व्यवस्था नहीं है। लखनऊ नगर निगम के अंदर सारी स्ट्रीट लाइट खराब है, यहां तक कि ठेला भी जो होता है वो भी नगर निगम के पास नहीं है। कई सफाई कर्मचारियों की नियुक्तियां नहीं हो रही हैं, सफाई की कोई व्यवस्था नहीं है। अभी डेंगू हुआ, चिकनगुनिया हुआ और ये महामारी फैली, लेकिन लखनऊ नगर निगम के पास फॉगिंग करने के लिए कोई गाड़ी नहीं थी। एक साइकिल से पूरे लखनऊ नगर निगम के अंदर फॉगिंग करने का काम हुआ। तो जनता अब जो है विकास के नाम पर, नागरिक समस्याओं के नाम पर, जो स्थानीय समस्याएं उनके नाम पर वोट देने का काम करेगी और समाजवादी पार्टी को एक मौका देगी कि वो लखनऊ नगर निगम पर उनका मेयर हो और समाजवादी पार्टी के बहुमत हो। अगर ऐसा हो गया तो बहुत जल्दी ही चुनाव के बाद लखनऊ पूरा सज जाएगा और जिन विकास की नागरिक समस्याओं के लिए जनता परेशान है, उन समस्याओं का हम लोग हल करने का काम करेंगे। हमारा ये प्रयास है कि लखनऊ नगर निगम पर अब की सपा का बहुमत हो जाए और लखनऊ नगर निगम में हमारा मेयर होना तय है, क्योंकि बड़ी संख्या में जो मतदाता है वो भारतीय जनता पार्टी से नाराज है, उससे उनका मोह भंग हो गया है, जनता में आक्रोश व्याप्त है, भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है और जनता बदहाल है। जनता के विकास के पैसे से प्रदेश की सरकार बाहर घूमने का काम कर रही है। इस समय भी प्रदेश सरकार के कई मंत्री कनाडा घूमने के लिए गए हुए हैं, जो जनता के विकास का पैसा है। तो इस बार जनता बदलाव करने का काम करेगी और लखनऊ सहित पूरे उत्तर प्रदेश में नगर निगम में, नगर पालिका में और नगर पंचायतों के चुनाव में सपा का बहुमत से चुनाव जीतने का काम होगा।
सर, जिस तरीके से चुनाव नज़दीक आते जा रहे हैं, नगर निगम और नगर निकाय का जो चुनाव है बहुत छोटा है, लेकिन बहुत महत्व रखता है ये चुनाव। किस तरीके से देखते हैं और इस बार के मुद्दे क्या होंगे?
ये चुनाव बहुत महत्वपूर्ण है। नगर निगमों में हमारा मेयर हो जाएगा तो उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की लोकसभा सीटें बढ़ जाएंगी। इस समय दिल्ली में 302 सीटें हैं भाजपा की। अगर हम लोगों ने सीट जीत ली 35 और, तो दिल्ली में हमारी सरकार बन जाएगी। हम लोगों का प्रयास है कि अगर नगर निगम में सपा का बहुमत आ गया तो समाजवादी पार्टी जब दिल्ली में 2024 में गैर भाजपाई सरकार बनेगी तो सबसे बड़ी पार्टी समाजवादी पार्टी होगी और अखिलेश यादव जी देश के अगले नए प्रधानमंत्री होंगे।
सर, लगातार मेयर के चेहरे के लिए मंथन चल रहा है, किस तरीके देखते हैं, क्या लगता है कि इस बार किसको मैदान में उतारा जाए जो भारतीय जनता पार्टी को सीधे टक्कर दे सके, या तमाम ऐसे मुद्दे हैं जो लगातार भारतीय जनता पार्टी वादे करते हैं लेकिन पूरे नहीं हुए अब तक?
कई बहुत अच्छे प्रतिष्ठित नाम हम लोगों के पास हैं। राष्ट्रीय अध्यक्ष जी आ जाएंगे तो उनके साथ बैठ करके हम लोग निर्णय करेंगे। जो प्रत्याशी हम लोग देंगे वो सबसे अच्छा प्रत्याशी होगा। और मुद्दे खाली जो स्थानीय समस्याएं हैं, जो सड़कें बने, गलियां बने, इंटरलॉकिंग का काम हो, स्ट्रीट लाइट बदली जाए, नालों की सफाई हो, नालों को सफा करके उसको ढक करके उसके ऊपर सड़क बनाई जाए, जो नालियां और नाले चोक हैं उनको ठीक करा जाए और सफाई कर्मचारियों की और अधिक नियुक्ति हो और मोहल्लों और वार्डों में मेन रोडों पर सफाई करने की व्यवस्था हो। इन नागरिक समस्याओं को लेकर के हम लोग चुनाव लड़ेंगे और नगर निगम पर इस बार जो है सपा का बहुमत होने का काम होगा।
सर, लगातार जिस तरीके से चुनाव जब नज़दीक आते हैं, लोग वोट डालने पहुंचते हैं। अभी मैनपुरी की ही बात कर ली जाए तो तमाम ऐसी तस्वीरें निकलकर सामने आई थी, आप लोगों का एक डेलीगेशन भी गया था चुनाव आयोग मिलने के लिए। इस बार किस तरीके की तैयारी की, की है? कुछ लगता है कि पहले से ही?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की सरकार मतदाताओं को वोट डालने से रोकने का काम करती है। मैनपुरी में बड़े पैमाने पर समाजवादी पार्टी के पोलिंग बूथ के एजेंटों को पकड़ने का काम हुआ। बड़े पैमाने पर जब मतदाता निकल रहा था तो उनके वोट लिए गए। एक जाति एक धर्म के लोगों के वोटर कार्ड छीन करके, फाड़ करके उनको लाठी मारने का काम हुआ और इसके कारण से वो मैनपुरी में हम लोग बड़ी मुश्किल चुनाव जीते हैं, लेकिन जनता खेतों से, खलिहानों से होकर के वो डालने के लिए गई। खतौली में ही हुआ, लेकिन रामपुर में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बेईमानी करने में सफल हो गई और वहाँ पर बहुत कम मतदान हुआ। अभी 2022 में 60% मतदान वहाँ पर हुआ था विधानसभा में, और 8-9 महीने के बाद जो है वहाँ कुल मतदान हुआ है 34%। तो 26% कम से कम ऐसे वोटर हैं जिनको वोट डालने से रोकने का काम हुआ। अभी खतौली में चुनाव 2022 में हुआ था और वहाँ भाजपा जीती थी, लेकिन तमाम धांधली बेईमानी करने के बाद भी भाजपा वहाँ पर बहुत भारी अंतर से चुनाव हारी है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी से जनता का मोह भंग हो गया है और अब जनता परिवर्तन और बदलाव करना चाहती है। ये तमाम बेईमानी इस बार भी करेंगे, लेकिन हम लोग मुकाबला करेंगे और मुकाबला करके, संघर्ष करके नगर निगमों पर कब्जा करने का हम लोग काम करेंगे। समाजवादी पार्टी के पक्ष में जनता खड़ी हो गई है। जनता एक बार चाहती है कि सपा को लखनऊ नगर निगम में मौका दिया जाए।
सर, एक आखिरी सवाल, शिवपाल यादव और अखिलेश यादव जी एक साथ हो गए हैं, एक मंच पर आ गए हैं। 2024 का चुनाव भी नजदीक आ रहा है धीरे धीरे, उसको किस तरीके से देखते हैं, कितना फायदा होने वाला है?
माननीय शिवपाल सिंह यादव जी ने जो अपनी उनकी पीएसपी पार्टी थी उसको समाजवादी पार्टी में विलय कर दिया और बहुत लंबे समय से जो कार्यकर्ताओं की इच्छा थी वो पूरी हो गई। माननीय शिवपाल यादव जी के इस निर्णय का हम लोग स्वागत करते हैं। इससे समाजवादी पार्टी और अधिक मजबूत होगी और 2024 में जो लोकसभा के चुनाव होने हैं इसमें उत्तर प्रदेश से 50 सीटें कम से कम हम लोग जीतने का काम करेंगे और उत्तर प्रदेश ही जो है देश में सरकार बनाएगा। देश में केंद्र में जो गैर भाजपाई सरकार बनेगी उसमें सपा सबसे बड़ी पार्टी होगी और इस नाते पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी देश के अगले नए प्रधानमंत्री होंगे।
बिल्कुल, हमारे साथ रविदास मेहरोत्रा जी थे, जिनका साफ तौर पे कहना है कि तमाम इनके पास ऐसे बड़े नाम हैं, बड़े चेहरे हैं जिनको इस बार लखनऊ में मेयर पद के लिए उतारा जाएगा और साथ ही भारतीय जनता पार्टी को सीधे टक्कर देकर अपने मेयर चुनेंगे। अब देखना हो ये होगा कि चुनाव का जो परिणाम आता है उसमें पल्ला किसकी तरफ होगा। वीडियो जर्नलिस्ट मानस के साथ अली, SADHNA NEWS, लखनऊ।